BHIM app के बारे में। BHIM app भी NPCI का ही लॉन्च किया हुआ एक टेक्नोलॉजी है, भारत इंटरफेस फॉर मनी। ये एक तरीके का ऐप है। इससे पहले हमने यूपीआई जो पढ़ा था, जो यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस था, उससे क्या हो सकता था, कोई भी डिजिटली पेमेंट ऐप आप बना सकते हो with the help of UPI, ठीक है। उस यूपीआई को यूज़ करके एसबीआई ने अपना एक ऐप बनाया जिसका नाम है एसबीआई बडी ऐप। इसी तरीके से एक्सिस ने भी एक अपना ऐप बनाया जिसका नाम है एक्सिस पे। तो NPCI ने सोचा हम भी क्यों खुद का एक ऐप ना बना दें, तो उन्होंने अपना खुद का एक ऐप बनाया जिसका नाम है BHIM app, ठीक है। भीम का फुल फॉर्म आपको याद रखना है, भारत इंटरफेस फॉर मनी। इनका स्लोगन क्या है, मेकिंग इंडिया कैशलेस। तो इस ऐप से आप इस ऐप को किस में किस में यूज़ कर सकते हो, एंड्रॉयड में, आईओएस जो एप्पल मोबाइल फ़ोन्स होते हैं, और साथ ही साथ नॉन स्मार्टफोन्स में, ठीक है, जो कीपैड वाले फ़ोन होते थे। तो उसमें आप कैसे यूज़ करोगे, स्टार नाइन नाइन हैश दबा करके इसे आप यूज़ कर सकते हो। उसे यू एस एस डी बोलते हैं, जिसका फुल फॉर्म क्या होता है, अनस्ट्रक्चर सप्लीमेंट्री सर्विस डेटा, ठीक है। इसके अंदर में थ्री फैक्टर ऑथेंटिकेशन सिस्टम होते हैं। जैसे आप गूगल में जब लॉगिन करते हो तो आप अपना पासवर्ड डालते हो, वो हो गया वन फैक्टर ऑथेंटिकेशन। मगर जब आप पासवर्ड डालते हो और गूगल बदले में आपको ओटीपी भेजता है आपके मोबाइल पर, वन टाइम पासवर्ड, उसे बोलते हैं टू फैक्टर ऑथेंटिकेशन, ठीक है। तो दो बार उन्होंने आपका वेरिफिकेशन किया। अब जैसे आप कार्ड यूज़ करते हो, जब वो स्वाइप करते हैं तो कार्ड का जो चिप है उसके स्वाइप मशीन से टच होता है, तो वो हो गया वन फैक्टर ऑथेंटिकेशन। जब आप उसमें पिन डालते हो तो वो हो गया टू फैक्टर ऑथेंटिकेशन। मगर BHIM app को और ज़्यादा सिक्योर बनाने के लिए इसके अंदर थ्री फैक्टर ऑथेंटिकेशन है, ठीक है। इसके अंदर कोई भी हिडन चार्ज इन्वॉल्व नहीं है। और एक फैसिलिटी BHIM app का ये है जो इसे बाकी ऐप से अलग करता है, जब आप एक्सिस पे यूज़ करते हो तो आप सिर्फ एक्सिस बैंक में लॉगिन कर सकते हो, राइट। मगर आप जब BHIM app यूज़ करते हो तो आप जितने भी आपके बैंक अकाउंट हैं सबसे आप लिंक कर सकते हो, और एक BHIM app से, सिंगल ऐप से आप सभी में आ, सभी का आपको गेटवे मिल जाता है एक तरीके से, चाहे वो एक्सिस हो या एसबीआई हो या पंजाब नेशनल बैंक हो, सबसे, आईसीआईसीआई हो, ठीक है। मगर आप एक्सिस पे से एसबीआई में लॉगिन नहीं कर सकते। मान लो आपका अगर एसबीआई में अकाउंट है तो आपको फिर एसबीआई का एसबीआई बडी ऐप भी इंस्टॉल करना पड़ेगा। मगर आप जब अगर BHIM app इंस्टॉल करते हो तो वो एसबीआई में भी काम करेगा, एक्सिस में भी काम करेगा। ये फ़ायदा है BHIM app का, ठीक है। और BHIM app किसने लॉन्च किया, NPCI ने। Thank you.